नमस्कार दोस्तों, welcome to Usha Vlogs. आज मैं आप लोगों को और एक पहाड़ी रेसिपी बताती हूँ, मतलब दाल के डुबके बनाना बताती हूँ। मैं आज आप लोगों को कुल्थी या गहत की दाल के डुबके बनाना बताती हूँ। जिस दिन बनाई थी मैंने उस दिन पहले रात मैंने भिगो दी थी दाल, एक बाउल करीबन दो तीन दिन पहले बनाई थी। तो देखिए उसके जो थोड़ा ख़राब सी दाल या कंकड़ जो कीड़े की खाई वाली दाल तो ऊपर आ जाती है, लेकिन मैं कंकड़ पत्थर छानने का तरीका आपको बताती हूँ। देखिए मैंने दाल ले रखी थी, उसमें थोड़ा पानी भी मैंने धो धा के धो ली थी दाल, फिर मैंने पानी उसमें ऊपर तक भर दिया था। तो देखिए पानी सहित मैंने दाल दूसरे बर्तन में खाली कर रही हूँ। उसमें जितनी दाल आती है आप डाल लीजिएगा और ऊपर ऊपर की दाल भी आप ले लीजिएगा, क्योंकि पत्थर नीचे होंगे और ऊपर आप बेझिझक थोड़ा एक चम्मच के करीबन आप उसमें डाल सकते हैं। पानी मत बदलिए, क्योंकि पानी अगर बदलेंगे तो इसमें बहुत लगेगा। ऐसे कर करके लास्ट में जो बर्तन, जिस बर्तन से आ, हमने दाल मतलब भिगोई थी, उस बर्तन में लास्ट में कंकड़ हो रह जाएँगे। लेकिन इसमें देखा था हमने दाल ही दाल थी, क्योंकि बाज़ार की दाल थी। बाज़ार की दाल भी गाँव से आती है, लेकिन छटी छटाई आती है। और डायरेक्ट जब कभी हम गाँव से लेते हैं तो वो बेचारे कभी मतलब काम वाम ज़्यादा होता है, तो कभी कभी ऐसा होता है कि थोड़ा कंकड़ पत्थर होते हैं दाल में और कभी थोड़ा ज़्यादा भी हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा सस्ती मिलती है, ताज़ी मिलती है तो हम लोग लेते हैं। तो आ, बिल्कुल आपको ऐसे अलग से छांटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल जितने कंकड़ होंगे आ जाएँगे। देखिए एक दो पानी और धो ली थी दाल मैंने, उसके बाद फिर मैंने क्या करा था, मिक्सी में पीसने की कोशिश की थी, लेकिन पता नहीं फ्रेंड्स उस दिन मैं मिक्सी थोड़ा चली नहीं, पता नहीं वोल्टेज कम थी कि थोड़ा ख़राब चल रही थी, लेकिन शायद वोल्टेज कम थी। फिर दूसरे दिन तो चलने लगी थी। तो फिर आधी पिसी हुई दाल देखिए मैंने सिलबट्टे में पीस दी है। आ, थोड़ा हल्की दरदरी बनानी पड़ेगी हमने दाल, लेकिन मैंने दो बैचेस में पीसी थी। तो एक बार तो मैंने बिल्कुल बारीक पीसी थी और दूसरी बार मैं हल्की दरदरी पीस रही हूँ। ये वाली दाल थोड़ा बची है जो आ, मैंने पहले मिक्सी में तो मैंने साथ ही पीस दी थी और थोड़ा मैं दरदरा बनाने वाली थी। देखिए पहला बैच जो है वो बिल्कुल बारीक बना है, अभी थोड़ा हल्का दरदरा सा हम लोग पीस लेंगे, ज़्यादा दरदरी तो खैर आपने बनानी नहीं है। देखिए पीस गई है दाल। अब इसमें हम एक मसाला भी पीस लेंगे। सिलबट्टा हमने निकाली रखा है। तो देखिए मैंने इसमें क्या करा था, घर का जो धनिया के बीज हैं और ज़ीरा मैंने रोस्ट कर दिया था एक पैन में, और इसमें थोड़ा सा अच्छी से खुशबू आ जाए और चटकने लग जाए तो फिर बंद कर देंगे हम लोग गैस। और इसमें मैंने लहसुन रख दिया है और ये जो ये ज़ीरा और धनिया के बीज है वो भी मैंने रख दिए हैं सिलबट्टे में। देखिए ज़ीरा, धनिया और जो मिर्ची है वो तो मैं पीस रही हूँ।
इसमें मैं पहले मिर्ची मिलाना भूल गई थी फ्रेंड्स, मैंने थोड़ा देर में हरी मिर्ची मिला दी थी। अब ये मसाला थोड़ा बारीक बनाइएगा आप, बिल्कुल बारीक बनाएँगे, थोड़ा हल्का दरदरा भी होगा तो कोई बात नहीं, क्योंकि भुना हुआ मसाला है, खुशबू आएगी। देखिए ये सारी सामग्री मैंने निकाल रख दी है। ये जो दाल पिसी हुई है, लहसुन का पेस्ट, प्याज और मसाले सब तैयार हो गए हैं। यही सामग्री है आज की हमारी मेन। देखिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, लोहे की कढ़ाई मैंने आँच में चढ़ा दी है और उसमें मैं लगभग दो चम्मच बड़े बड़े चम्मच में घी डाल ली हूँ। और मतलब आप समझ सकते हैं चम्मच या करची। सबसे पहले लाल मिर्ची भून के निकालेंगे हम, क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है इसके साथ खाने में। मिर्ची पूरी भून के निकाल दी थी। मिर्ची पीस रखी थी हमने, तो मैंने एक ही मिर्ची चूर के डाली है तड़के में, और साथ में मैंने ज़ीरे का तड़का लगा रखा है और साथ में धुंगार। ये धुंगार जो मैं मम्मी के वहाँ से लाई थी, तो ये धुंगार के पत्ते सुखा रखे थे जो मम्मी ने, उसका ही मैंने तड़का लगा दिया है। और साथ में इसमें प्याज भी मैंने डाल दिया है। अब प्याज को हमने ब्राउन करना पड़ेगा, हल्का ब्राउन करने तक हमने भूनना पड़ेगा। फिर इसमें लहसुन का हम पेस्ट मिला देंगे, उसे ब्राउन कर लेंगे। देखिए प्याज ब्राउन हो गया था तो उसमें लहसुन भी डाल दिया है। लहसुन भी अच्छे से होना पड़ेगा, जो कच्चे लहसुन की स्मेल है और टेस्ट है वो थोड़ा ख़त्म होने तक हमने फ्राई करना पड़ेगा। देखिए नमक भी मिला दिया मैंने इसमें। अब इसके साथ ही इसमें हम मसाले डाल के, जो पाउडर मसाले सारे बारी बारी से डाल के हम इसमें भून लेंगे। हल्के सा भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि सूखे मसाले हैं ये। देखिए ये हल्दी पाउडर, धनिया, ये धनिया पाउडर और साथ में देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला भी मिला दिया है थोड़ा टेस्ट के लिए, और मिर्ची पाउडर, क्योंकि मिर्ची पाउडर इसमें ज़्यादा मिर्ची नहीं है फ्रेंड्स, ये थोड़ा कलर के लिए मैंने डाल रखी है, क्योंकि मिर्ची मैंने डाल रखी है, लाल मिर्ची भी और हरी मिर्ची भी आप लोगों ने देखा था। अब टाइम आ गया है इसमें जो गहत का जो पेस्ट है उसको भूनने का, इसको ही भून लेंगे, इसको हमने भूनना पड़ेगा।
जब तक कि अच्छे से थोड़ा सा मतलब ऐसे तले में लगने लग जाए मतलब इसमें जो कोटिंग जैसी होने लग जाए जो कुरोनी जैसे बोलते हैं हमारे वहाँ, इसको लगातार चलाते हुए भुनेंगे। लगभग मैंने बिल्कुल सिम आँच में दो तीन मिनट तो भुना होगा फ्रेंड्स, दो तीन या तीन चार मिनट। एक ही आँच आप बिल्कुल कम कर लीजिएगा और लगातार चलाते हुए हमने इसे भूनना पड़ेगा। और इसमें मैंने डाला था गर्म पानी, लगभग मतलब उबलता हुआ गर्म पानी डाला था मैंने। बगल वाले चूल्हे में मैंने गर्म पानी होने के लिए रख दिया था और बॉइलिंग वाटर या उसे थोड़ा सा कम होता होगा। ऐसे आप भी बॉइलिंग वाटर डालिए, कम से कम गर्म पानी तो आप डालिएगा ही। और पानी थोड़ा थोड़ा करके मिला रही हूँ मैं और उसको अच्छे से मैश करते हुए, मिक्स करते हुए हम लोग मिलाएँगे। और देखिए जितना पानी चाहिए था मैंने मिला दिया है और पकते हुए लगभग एक दो मिनट भी हो गए होंगे। ये गर्म पानी डाला था हमने तो सब्ज़ी अच्छी सी भूट भी ली थी हमने। तो फिर हमने लगभग मेरे ख्याल से पाँच छः मिनट या छः सात मिनट में पक गया होगा। मतलब बिल्कुल सिम से थोड़ा तेज़ आँच करी थी मैंने। बिल्कुल सिम आँच करेंगे तो आप लग जाएँगे। दस मिनट तो लग ही जाएँगे उसमें। तो छः सात मिनट में पक गया था। मतलब सिम सिम से थोड़ा ही तेज़ आँच करी थी मैंने और आप लगभग देखते रहिए और चलाते रहिए। उसके बाद देखिए इस हिसाब से भी आप पानी डालिए। अगर आप उबल, उबलता हुआ पानी डालेंगे तो थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि घटेगा भी कम, पकेगा भी कम। देखिए, इतना तो हम लोग खाते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा गाढ़ी या बहुत ही जो पतली होती है दाल नहीं खाते तो ये भी आप समझिए दाल ही जैसा है। दाल के डुबके यानी दाल का हमारे वहाँ सिलबट्टा में पिसा हुआ साग कहते हैं। देखिए पक गया है, थोड़ा घट भी गया है ये। और देखिए इसमें बुलबुले जैसे उठ रहे हैं, बुलबुल बुलबुल आवाज़ भी कर रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि म्यूज़िक बजने लग गया पके हुए जो साग का। तो फिर तैयार हो गया है जो हमारा ये गहत का सिलबट्टे में पिसा हुआ साग या जो गहत के डुबके हैं। अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल ही रेडी हैं। अब हम लोग चलते हैं इसको सर्व करने की प्रोसेस में। गैस वगैरह मैंने बंद कर दी है। देखिए अब सर्व कर रहे हैं हम लोग, चावल सर्व कर कर रही हूँ मैं। इसके साथ ही हम लोग गहत के दाल के जो डुबके हैं वो भी सर्व कर लेंगे। साथ में फ्राई की हुई मिर्ची और प्याज का सलाद भी मैं रख दूँगी। अब मैं आपको इसके फ़ायदे बताती हूँ फ्रेंड्स। ये टेस्टी तो होती है, साथ में पौष्टिक भी बहुत होती है और साथ में जो ये कुल्थी की दाल होती है, जो ये पथरी होती है, खासकर जो किडनी की पथरी होती है, उसे अगर आप लगातार गहत पहले दिन धो लेंगे मतलब भिगा, पहले रात धो के अच्छे से भिगो लेंगे तो सुबह उसका पानी पीजिए और उसके बनाए हुए ऐसी रेसिपीज़ आप लोग ट्राई करिए। जैसे ये खास कर ये सिलबट्टे में पिसा हुआ साग है या दाल है तो बहुत ही आपको फ़ायदेमंद होगा। आशा करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी रेसिपी और आप लोग भी ट्राई करेंगे। नमस्कार।